तो हमास और हिजबुल्ला की डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है। इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बुरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन नेतन यहु के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का फंदा बता रही हैं। हलाकि इसराइल के बात करें तो इसराइल के पास अब दो विकल्प बचे हैं। या तो वो सीजफायर कर दे या फिर इस युद को लंबे वक्त तक लड़ने के लिए तयार है। लेकिन इसराइल सीजफायर करना नहीं चाता लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हतियारों की कमी भी होने लगी है। और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है। वीडियो के एक एक फ्रेम को बहुत गोर से देखिए। हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसराइल की सेना से कैसे लड़ रहा है। यह वीडियो इसका उदा रहा है। हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत खुद सौ डॉलर भी नहीं होगी। जमीन से दा रही है। इतना सस्ता और जोगाण का रॉकेट हमास में तयार किया है कि इसराइल पहुँचक का है। इन सस्ते से रॉकेट के लिए इस्रेयल को अपने लाखों दॉलर की मिसालें खर्च करनी पड़ रही है क्योंकि घाजा की ओर से आया एक तिन का भी इस्रेयली डिफेंस के टार्गेट पर है और वो इस्रेयल की सीमा में दाखिल हो उससे पहले नर्तो नाबूत किया जाना जरूरी है हथियार शास्त्र समझे और युट में इस्रेयल के नुक्सान को समझे हमास का सस्ता रॉकेट इस्रेयल की महली बेसाइब कीमा सौ से पात सो टॉलर कीमा लाखों टॉलर इस्रेयली खुफिया अजेंसी और इस्रेयली एरफोर्स की सारी ताकत इन जैसे बेहत कमजूर और हलके रॉकेट को रोकने में लग रही है हमास के अल्कुट्स ब्रिगट में ऐसा परीन लगाया है कि इस्रेयल की परिशानी बढ़ गई है यहां आपको हमास के अल्कुट्स ब्रिगट के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि इस्रेयल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अलकुद्स ब्रिगट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है अलकुद्स ब्रिगट घाजा में हमास के बाद नमबर दो संगठन है 1981 से ये संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इस्रेयल के साथ हिंसक जंग लड़ रहा है अलकुद्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अलनाखल ये खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ातों को और देते रहते हैं हमास कैसे इस्रेयल की वार इसकरडिली का दूर निकाल रहा है इसकी कुछ और दीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि युद्ध में जीत की गैरंटी आर्थिक नौकसान की तुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए लेकिन इस्रेयल के साथ ऐसा नहीं हो रहा युद्ध में इस्रेयल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है ठीक यही किस्सा युक्रेन में भी हुआ था दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ते मिसाईलों के खिलाब रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाईलों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाब इस्रेयल अपने महंगे मिसाईलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इसराइल को भुगतनी पड़ रही है इसराइल ने इससे बचने के लिए आस्पांग में अपनी सबसे खदरनाथ परिंदे में से एक कोट पिंजरे से बाहर निकाला है इस परिंदे वाले हथियार की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इसराइल पर हमले के बाद हमास के लड़ा के सुरंगों में छिप जाते हैं जिसकी वज़े से इसराइल की सेना को उन्हें ठिकाने लगाने में परिशानी होती है हमास ने घाजा में करीब 500 किलोमीटर लंगी सुरंगे बना रखी है ये सुरंगे गहनी आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है और हमास के इन सुरंगों का ठाह लगा पाना इसराइल की सेना के साथ वहां के कुफिय आजेंसी मुसाद के लिए भी चुनोती बन गया है इसराइल की मीडिया के मुताबिक इसी लिए इसराइल ने अपने सबसे ताकतवर जासूसी ध्रोन एलबिट हरमेज 450 को घाजा में उतार दिया है ताकि जमीन के नीचे बसी हमास की दुनिया का धक्षा निकाला जा सके और वहाँ छिपे हमास के एक एक लड़ाके को मौत के घाट उतारा जा सके इसराइली मीडिया का दाबा है कि ये जासूसी ध्रोन निकरानी के लिए बेहत कारगर है इसे इतना ताकतवर माना जाता है कि ये पाताल में छिपे दुश्मन का भी पता लगा सकता है इसराइल की मीडिया के मुताबि ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उड़ान भर सकता है इसकी रेंज करीब 300 किलोमीटर तक बताई है एलवे जर्मेस 450 ड्रोन करीब 170 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से उड़ान भर सकता है और सबसे खास से इसका रेडार सिस्टम जो जमीन के नीचे होने वाली हलचल का भी पता लगा सकता है वो भी 18,000 फीट की उचाई पर उडान भलते हुए इसरेल के पास दुनिया की सबसे लिटिस तक्नीप वाले ड्रोन मौझूद है इसरेल के पास हमास के खिलाफ लड़ने के लिए भी बहुत से हथियार भी है जिनका इस्तिमाल इसरेल यूद जारी रहा तो जरूर कर सकता है दूसरी और ड्रोन के स्थे पर हमास भी कंजोर नहीं है कामिकाजी ड्रोन टेक्नोलोजी को इरान के जरीये हमास के आतनकवादियों तक पहुँचाया गया है इसके जरीये इसरेल की फोज के हरे एक मुव्मिन को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते हैं काले रंग का कामिकाजी ड्रोन आतनगाती हमला पर है इसी ग्रोन के जरिये अभी तक ITF के खिलाफ हमास ओपरिशन को अंजाम देते आया है ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ग्रोन का सस्ता वर्जन है हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए है जिससे जमिंदूज की ये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है लेकिन इसरैल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अखिला दुश्मन नहीं है लेपनन के हिजबुला भी है, यमन के हूथी वित्रोही भी है जिनकी ओर से हमास के समर्थन में इस्राइल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे हैं हालात इतने बत्तर हैं जैसे कभी भी किसी वीवक्त तीसरा विश्यूयत भड़ा पुठ है जिशामन के हूथी विद्रोहियों ने फिर इस्राइल को निशाना बनाने की कोशिश की है इस वक्त लेबनन के हेजबुला से भी जादा हमले इस्राइल पर हूथी कर रहे हैं इन हूथी विद्रोहियों का आका है इरान हूथी विद्रोहियों के मिसाइल लाल सागर से हूती हुई दक्षने एजरेल के एलट शहरे में गिरने वाली थी लेकिन एजरेल ने लाल सागर से आती हुई उन बलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया क्योंकि दक्षने इज्राइल के एलट शहर में उसका Aero 3 मिसाइल डिकन्ट सिस्टम देना थे जिसने हुथी विद्रोहियों के मिसाइलों को पहचान कर मार गिराया हुथी विद्रोहियों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफ्ट करियर आइजन हावर उतारा है तो वही हिस्बुल्ला के खलाब भूमद सागर में जेराल फोर्ड पहरा दे रहा है इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हमास के अंतिम लडाके की मौत तक इसराइल के एरो फ्री मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने नश्ट कर दिया इसराइल का एरो फ्री मिसाइल डिफेंस सिस्टम सठी खमले करने में वाहिव है और मिसाइल को ड्राग करके उसे हवा में तबाह करने का दम रखता है इस्राइल ने जब Aero Free Missile Defense System का टेस्ट किया था तो ये 100% सफल रहा था हमास किसी भी इस्तर पर इस्राइल के सामने नहीं टिट सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंत क्या है क्या किसी साज़िश के दयत पर शिमी इशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इस वक्त जो साफ दिख रहा है वो ये कि गाजा की आग में आम फिलिस्तीनी मर रहे है लेकिन उस आग में कई दूसरे देश हाथ से ग रहे है दरसर रूस, इरान और चीन ये तीनों नहीं चाहते हैं कि महौल सान्थ हो क्योंकि इन तीनों देशों को पता है कि पस्षी मेसिया उनके दूस्मन अमेरिका की कमजोर कड़ी है और इस्राइल की वज़ा से अमेरिका दुनिया में अलग थलग पड़ता जा रहा है क्योंकि गाजा में जो कुछ हो रहा है उसके लिए अमेरिका को भी जिमेदार ठहराया जा रहा है ये तीनों देश से इसका फायदा उठाना चाहते हैं और इसलिए पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों को अमेरिका के खिलाप हिन लोगों ने खड़ा करना शुरू कर दिया पश्यमेशिया के मुस्लिम देशों की संख्या अच्छी खासी है अगर रूस, इरान और चीन को इरा, जोड़, होवे, लबन, ओमा, फिलिस्तीन, कदर, सौदियर, सीरिय, तुर्की, संयुक तरव अमिरा और यमन जैसे देशों का साथ मिल गया तो फिर पूरी बाजी ही पलट सकती है इन सारे देशों के बीच इसरैल, अमेरिका के खिलाफ एक होने की ताकत उस लेवल पर कभी नहीं रही जैसा की दावा किया जाता रहा है संयुक तरव अमिरात और इरान के बीच भी सोलगते मुत्पे हैं 22 देशों का अरब संगठन, शब्दों का खेल खेल रहा है फिलिस्तीन में मानवी अमदद के नाम पर कुछ ट्रकों को भेजे जाने के आलाबा इन देशों ने कोई कदम नहीं उठाया इरान के राशबती इवराहिम रईसी अपने शब्दों से ही परमाणू युद छेड़ती रहे है जमीन पर उनका एक भी शब्द सही नहीं उद्रा है युद में कमजोर का मारा जानता है और हमास इसरेल से बहुत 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 कमजोर है लिहाजा गाजा चल रहा है धूदों कब तब जलेगा कोई नहीं जाना